Welcome to this episode of the Harpreet Singh Show. आज देस सेग्मेंट विच तो अडिनल मुलाकात प्रवान जा रहे हैं साधना जीदी जड़े साड़े महमान ने पूना तो वो शुनाल बड़े लम्मे समय तो जुड़े होए ने ते आज इननल जिन्दगी दे और तजर्बे जड़े सानों पता होने चाहिए देने उस समान विच कुछ गल्ला बातां करांगे क्योंकि अज इनसान जो है तरक्की ता बहुत कर रहे हैं मायक तोरते साड़े कुल बहुत सारे साड़ीयां चीवमेंट्स पूरीयां हो रहे हैं पर अंदरों असी अज़ेवी खालीयां एक येनिंग जो है अंदर किस तरीके ना असी सबसे पहले तो जब हम बात करते हैं दुनिया भर में जहां भी कोई इनसान है उसके अंदर एक येनिंग है कुछ पाने की 21 सेंचरी में आज हमें किसी चीज की कमी नहीं है लेकिन उसके बावजूद हम अंदर से खाली हैं तो ये खाली पन जो है ये क्यों है धर्म एक माध अचान सके लेकिन उसके बावजूद हम देखे हैं कि धार्मिक अधार्य तो बहुत बढ़ रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ इनसान का जो करेक्टर है इनसान की जो सोच है वो बजाए कि ऊपर को जाए वो नीचे ली तरफ जा रही है बव्कुर सही है आपका अशर्या और यजो समय है एक बहुत special time है यह Leva इस समय में और ओष्यू पइदा होगा, अभ ये क्या है इसको हम थोड़ा समझने तो फार को समय है जो समय में राड़े倍 होगा क्या है जिंदगी में कुछ राहे होते हैं जब चवरहे आते हैं तो सारे लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कि कहां जाएं कौन सा रास्ता हमें सही जगा ले जाएगा तो हम उस ऐसे चवरहे पर खड़े हैं कि जहां से आगे जाएं कि पीछे दायें जाएं कि बायें कुछ समझने नहीं आ रहा है और यह क्यों हुआ यह स साथियों में साइंस और टेक्नोलोजी की बहुत ग्रोथ हुई है पस्चिम में इतनी ज्यादा ग्रोथ हुई कि पूरे दुनिया जैसे बुद्धी और हर तहाय की विज्ञान की खोजे इसमें जुट गई विज्ञान का जन्ब इसी समय हुआ अब यह सारी खोजे हैं यह सिर्फ यूरोप में हुई है और बाकी सारी दुनिया पुराने धंग से अपनी अपनी जिन्दगी जी रही थी तो इस पर रोशने बड़ा अच्छा कहा है कि जो टेक्निक या टेक्नोलोजी की जो ग्रोथ है उसमी उसके हिसाब से उसी तरहा आदमी की चैसना की ग्रोथ भ हुआ क्या है कि जैसे बंदर के हाथ में आप अटम बाम पकड़ा गो तो जो तहलका मचेगा जो तबाही होगी वो आज हो रही हमारे साथ मन जो है पुराना है बंदर जैसा है और टेक्नोलोजी बहुत खतरनाक और बहुत नई किसम की है तो दोनों का मेल होना बहुत जरू की लेकर हम थारत को देख 도स्वारा कुंकि हम आये हैं और वहाहां हो थालोग अपने आप को स्पिरिच्व को डाव आज जो देखते हैं जहां पर कोई ग्यानी विग्यानी नया हुआ हो जिसने के अंदर की बात ना की हो चेतना की बात ना की हो लेकर उसके बावजूद आज जब हम भारत को compare करते हैं दुनिया के साथ तो कर्प्शन में हम बहुत आगे हैं हर चीज में जो खराब चीज उसमें हम आगे जा रहे है और यही सोच जब हम भार्रे मुलकों में आते हैं हम लोग उसी बर्डन को हम यहां भी लाते हैं और वही मैल प्रैक्टिस को हम इन सिस्टम्स में भी लाने की कोशिश करते हैं तो एक तरफ भारत जहां पर इतना परचार हुआ इतने धर्म गुरू हुए लेकिन उसके बावजूद हम इतने पीछे हैं यही भारत की विडंबना है कि वहां इतने सारे धर्म गुरू हुए मतलब मैं सही गुरूं की बुद्ध लेकिन वह किताबों में हैं और जो आम आदमी की जिन्दगी है उसका कोई इस घ्याद से मेल नहीं है और सो तो उल्टा कहते हैं कि जैसे बहुत बड़ा उंचा शिखर कोई हो उस शिखर के पास उतनी ही गहरी खाई होती है वह खाई ना हो तो शिखर उपर नहीं उठ सकता वह हालत भारत की हो गई है ज्यान हमारा सिर्फ बातों में है तो आश्रण में हम खाई में जी रहे हैं तो आज भारत में क्योस है भारत में कई सदिया एक साथ जी रही है तो एक तरफ भारत में बुद्धियों मानी बहुत जादा है wisdom है intelligence है जो कि टेखनोलोजी की दुनिय लेकिन चेर्क्टर एक हमे क्ली मेरव सेलिटा मेल है, लाक गार और करेट्र हमेंगे देनाजा करने हम स्यायां है तो उसनल मेल कोसी हमे है एक तरफ ढख्तिक आगलुसर चाहिए जो हंद्धिक हम चाहिए ली name के लिए व्होंने दिशना ब्रोमोरा क्या है और इसना संवेधन्शी समय है कि इस बात ध्यान का एक विराट अंदोलन चलाना चाहिए पूरी दुनिया में तो इस दुनिया का कोई भरोसा नहीं कि क्या हो जाए अब ध्यान की तरह सुड़ा सुड़ा सुफ एक बात यृब है थान की थोड़ा सुवाद में फोकुसर के आपसे कुछ देफ्धन विश्व करो गृति द्धरम की बात करते हैं थानके डान की बात कि अवारे से छिफ्णी जुख उचेश और प्रानी नहीं हैं लैकिन जब ध थर्म कहते हैं वह भावुक्ता है, we are a sentimental herd. कुछ भी हो जाए, चाहे क्रिकेट हो, चाहे राजनीती हो, चाहे धर्म हो, हम भावुक्ता अंधी होती है. धर्म भी अगर अंधा होने लगे, धर्म भी अगर भावुक्ता होने लगे तो धर्म का बहुत बड़ा पतन है यह तर लुटना हो, अगर धर्म के नाम पर करते हैं, तो हमें एक सहारा मिलता है कि हम तो बड़ा काम करने है, जैसे आज जो टेर्रिजम है, वो सफ़र इसलिए हो रहा कि लोग सोचते हैं कि हम तो जन्नत में जाएंगे, और हम तो बड़ा खुदा का काम कर रहें, यह जो हिपनोसिस है, जो सम्मोहन है, उस कारण धर्म हमारा ध भावुक हो जाए और हम भटकेगा नहीं, लेकिन धर्म कि कई सवपान कई सीधियां है, भावुकता के पार है बुद्धी और प्रग्या, तो असल में धर्म है कि और हम क्या समझ रहे हैं, इस ब्रेक के बाद कुछ चर्चा करते हैं कि किस तरीके से असल धर्म का जो मनोरत ह है, वो हम पा सकें और पूरा कर सकें, इसके बारे में इस ब्रेक के बाद चर्चा करते हैं. जी, ज़दूर. आज दे सेगमें इस मेरा साथ देरेने साधना, जड़े साड़े मेहमान ने पूना तो ओशोनाल बड़े लम्मे समें तो जुड़े रहे, आज गलबा चल रही है, इनर इंजिनरिंग दी, आज जसी बाहर ता बहुत तरक्की कर ली, पर अंदरों अजेवी खा लियां, आज हर एक मनुखन दे अंदर एक चेतना है, एक अंदरों यर्निंग हैगी है, कि वो पता कर सके कि उसता मकसद की है, पर पता नहीं लग रहा, तरम ही एक रस्ता है, जिसनों के अडॉप्ट कर दा है, विकती कोई भी, जड़े भी तो अड़ी आसता है, उसनों तो अनों मुबा अब अगर भावना से बाहर निकल के और स्टेप्स हैं, गुरबानी में एक तो काती है, जो एक पॉड़ी है, जो आफने आएस्ता आइस्ता करना है, लेकिन आथ तो सारी उमर निकल जाती है, हम वही उनी चीजों में फषए रहते हैं, कि हमारे जो दारे में रहे करो एसे क अपर उसी में हम सारी उमर बिता देते हैं, और अखीर में भी मरने तक पता नहीं चलता कि हमारा मकसद क्या था यहां पर आने का तो धर्म की जो आप बात कर रहे थे, असल में धर्म है क्या? धर्म कोई मजहब नहीं है, दुर्बाग यह से धर्म मजहब बन गया है, तो उसमें क्या होता? क्रिया कांड, रस्मो रिवाज, आचार, तो हर धर्म कोई इस्तियोहार होगा, कोई रस्म होगा, भी मान्यता होगी, यह धर्म नहीं है, धर्म के दो पहलों मैं देखती हूं, ए यह तुच्चापन यह स्वार सीप्मा नहीं सीखाता हूं सैंसी क्रिकिश हूं, फिर भी में उसमें क्यों पढ़े रहते हैं, थो भूद को धर्मी कहते हैं, यह धर्म ही रहता. भी धर्म मानने परिभषा Okay. वह धर्म के बरी पश्चिम जैसा नहीं हो सकता तो वह धर्म क्या होगा वह मानवता हर मनुष को पूरे विश्वस तर पे एक की तरह जो ट्रीट करें और जीए जिए और यह जो धर्म होगा ना इसका कोई नाम नहीं होगा क्योंकि देखिए अगर आप मनोविज्ञान के तल पे धर्म को अतनाते जो इसे सुख दुख है आपके घर में कोई मर गया वगा हिंदू को भी दर्ध होगा एक है मुसलिम को भी होगा, खृष्ट्यम को भी होगा, पूरब को भी होगा, परश्रीम को भी होगा, विग्ञान एक है, तो अगर अगर अपनाए, तो यह धर्म के धकोसले और लड़ाई ज़गरे की ज़रूरत नहीं रहीं, आपके ख़ए कोई तरग्य होई, आपने पार् कम होगी और उसके बार दूसरे बुद्धि कि जो काटती है बुद्धिन नहीं बाईधिन कि रिखने कि गांविति उख्ता नहीं होगा है। आप वेज्ज्घानिक बुद्धि के सहारे हमको अपनी कामिया है तो योग ओक विग्ञान थे प्रफूर्ण का विग्यान है आप भाव जो भाव का विग्याना थे पर पशची में बड़ी खोजे हुए पुरा सामराज्य उनका। उसका उप्योग उसका किया है ध्यान के लिए। आप मानलीजिए कि एक राजपत होता है। अब हम लोग उसे इतना हट गहे हैं, अब ध्यान की छोटी चोटी पगड़न्डियां बनानी जरूरी हैं। तो जो पकडंडिया है उसको एक्टिव मेडिटेशन कहते है तो आज अगर किसी आदमी को जो बहुत अपने बिस्नेस में वैस्ते है उसको बोलो कि सब चोड़ तू और पांच मिनट कुछ ना कर, मुबाईल वबाई सब चोड़ दे, आंखें बन कर बैठ जा, बैठ सकता है? एक तो शरीर में उसके इसनी बेच हैने कभी खुझ लियाएगी, कभी मच्छर काट रहे है, कभी मेरे कुछ हो रहा है, मन में क्या चाज़ेगा? अरे मेरा तो कोई इंपार्टन फोन काल रहे गया, और मुझे अपॉइटमेंट थी, यह है वो है, तो आज का आदमी चुप खाली करो, और खाली करने के बाद आप अपने आप शान पहेच जाएगे, तो यह जव है, यह मनोवग्यानिक और वग्यानिक ध्यान की विधी है, इसी का जमाना है, यही टिकेगा, और छोटे मोटे मजभ जो लड़ना, काटना सिखाते हैं, वह अब टिकने वाले नहीं है अपने पड़ी इंपॉर्टन बाट कुछ हुए कि यह अभी टिकने वाले नहीं है, लेकिन जो हलाद बने पड़े हैं, आज दुनिया का इतिहास जब धम देखते हैं, तो आज तक जितने लोग मारे गए धरम के नाम के उपर शायद वैसे नहीं मरे होंगी, लेकिन हमारी स जो हम वह शाल सोच कहते तो हैं, लेकिन जब धरम की बाद आती है, जिस भी मजब के साथ हम जुड़े हैं, हम फिर संकोच कर लेते हैं अपनी सोच को और उसी में फ़स जाते हैं, जैसे आपने पहले का थाए कि एक एमोशन से बाहर निकलने के लिए ध्यान एक तरीका है, अगले सेग्में में आप से ध्यान के ओपर फोकस करके बात करूंगा, लेकिन जब भगवान की बात करते हैं, अफ्टर आल दिर सम सोर्स एंटिटी जो मर्जी हम नाम दे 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 इसको भगवान कह दे राम कह लें, वही गरू कह लें, अल्ला कह लें, कोई ऐसी तो आप शायद बुरा मान जाएंगे, बताएंगे, हैराण में जाएंगे, ओशो कहते हैं, गौद ऐसा कोई है नहीं कभी था, उनके एक बहुत बड़ी किताफ है, गौद इस डेड, और मैं इस फ्री तो लिव, गौद क्या है, गौद एक कल्पना है, एक चोटा बच्चा होता है, वो अकेले सोने से डरता है, तो एक टेडी बेर चाहिए, यो युकि अव रवाब के साथ सता नहीं, गौद कर से बादा बना लें, गौद बना ले जा है, तो गौद तुम्हारा टेडी बेर कि कोई है जो मुझे सहारा देगा और जो मेरी सुनेगा और गॉड भी ऐसा उसका कि उसकी सुनता और दुश्मन की नहीं सुनता ऐसा कोई गॉड हो सकता है तो तुम्हारा खिलोना है तौय है वह उस आत्मी के लिए था जो अविक्सित था जैसे अगर आप हम हमानिटी का ले कोई वरिष्णो माता दिखिए आपको कहीं खड़ी हुई या कोई चार हाथों वाला और या दस भुजाओं वाला ऐसा कोई होता नहीं अगर आज आपके घर ऐसा कोई आए अपको घर में लेंगे लेकिन इसकी पूजा करेंगे मुर्ती की तो यह जो विरोधाभास है वह बचकानी मानवता का प्रतीक है यह तो गौद उसो कहते हैं कि गौडलीनेस है मतलब भगवता है बगवार नहीं है तो आज ऐसे नुकलियर एज में हम जी रहे हैं जब इन लोगों ने अटम का एक्स्प्लोच किया आइंस्टाइन या बाकी सारे लोगों ने उनको तो गौड भी एनरजी है राइट क्या नाम दो दो इसको क्या मूर्ती मनाओ उसकी कोई फोटो इंपोसिबल इन तो उसके साथ जैसे विज्ञान विक्सित हुआ आदमी की बुद्धी विक्सित हुआ यह हमारा गॉड भी विक्सित हुआ यह जो आपने बात अगे अगें की कि गौड भी विक्सित हुआ लेकिन हमारी सोच फिर वही मेरा सवाल जो पहले था कि यहां पर आके क्यों रुक जाती है वैसे हम बहुत स्याने हैं हर एक चीज में हमने उनती कर ली लेकिन इस सवाल के ओपर आज भी हम अडे हुए हैं और इससे बाहर निकलना नहीं चाह लिए त्यार नहीं है जिसके बरें बात करते हैं इस परेक के बाद है वेन का साथ टाइल यह ते स्टोन शोरूम एक ऐसी था है जिते तो अनूं होलसल कीमतां दे हर किसंदिया टाइल स्टोन मार्बल बैक्स्फलेश मोजेकाद वाजब कीमतां दे मिल सकता है इटालियन पूर्सलेन यह सेरामिक टाइल्स यह मार्बल स्पेशल ओर्डर ते जा क्लेरंस ते ले सकते हो मालक डारेक्ट टाइल्स इंपोर्ट कर दे हं जिसकर के वधिया क्वालिटी दा समान तुसी अपने कारदा शिंहार बना सकते हो आजी विजट करो 1304284 एबनीव सरी 304-303-703 604-330-7363 साधना जी ना गलबात चल वह बहुत ही महत्यपूरन विशेंद ते क्योंके एह चर्चा रोज मरा जिन्दगी चसी कर दे हैं पर समझ नहीं आ रही बहुत कोश्चा कीति हैं जा रही हैं पर उस दे बावजूद इंसान अजे वी हने रे विच है अब कुछ चानन पांदी कोशिच जो साधना जी का रहे हैं इस दुते कुछ खोर गल बात कर दे हैं तो यहां पर आके जो ब्रेक से पहले हम बात कर रहे हैं यहां क्यों हमारा चेतना या हमारा दिमाग जो है अड़ जाता है और इसके लिए निकलने के लिए इस सोच से मैं इसे सब्सक्राब करूज जाता है। क उसके वितर कहीं एक छोटा सा गौड के लिए है तो हम जब धर्न की गौड की बात करते हैं वह भाउकता से उपर नहीं उठ पाते हैं इसलिए भाउकता के उपर हम उठ नहीं पाते हैं इसका एक ही कारण होगा कि अगर हम अपने पारिवारी रिष्टों को देखें हमारे परिवार के जो संबंध है वो टोटली हमारा अनकॉंशन एरिया है माफ कर रहें मैं ऐसी बात करूँ तो किसी को पसंद नहीं की पाषा प्सक्र Alpha इंEMAiseen की बहाए भावना है वो कहां से हम सीखते थै ऐं का से पनफ़ती है जी बाप बहन भाई इंगों से इन लोगों से इनम्निंट से बिलकर आ वो मानने हुए कि यह तेरी माँ है यह तेरा बाप है इनका आदर करना है बाप माँ को समझाए गया कि तुम्हारे बच्चे इनका पालन पोशन करना है वह भाइब है नों के साथ लेकिन वेस्ट ने इसको स्विकार किया है जी पश्चिव में जो मनो विज्ञान का इतना विकास हुआ वह इ अधर के बड़े वह इनसान है माँ होना बाप होना एक रोल है एक भूमी का है लेकिन इसके पार उनकी जो अपने अपनी कमजोरियां है उनके जो अपने घाव है उनके अंदर उनकी जो अपनी महतवा कांक्षा है वह तो है वहां पे लेकिन माँ होने से कोई वह सारा चला जब तक वो अस्तरी उस पर काम ना करे उसे पार नहीं पाया जा सकती अब क्या होता है कि माक होने के पर्दे के आड़ बाप होने के पर्दे के आड़ यह सारी बुराईयां हमें प्रवेश कर जाती हैं उनके माता पिता ना या समाज ने उनके साथ जो किया वही वह हमारे इसे जो आपर सदियों से जल रही है और चलती रही है जैसा समाज है नहीं चलती नहीं रहींगे लेकिन इसमें बाहर निकलने के लिए वाट स्टेप्स नीट बात करेंगे अब हम अपने आने bunay प्रोंग में आपसे विस्तार में लाעर करेंगे हैं कि conditioning ही इननती चाहे हुए सब्सक्रूल में हो थाय है जाय हो समाज में और देश की conditioning हम जो भी किसम के अपना रहें 뭐 कैसे हमारे उस कारती से बचक हम अपना एक हस्ती इसको बरकरार रखना है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, आपको बहुत धन्याबाद यहां पे आके इस इसको टैस्के लिए तू